नेशनल मेडिकल कमिशन की ओर से 3 फेवररी 2022 को एक नोटिफिकेशन आता है एक पीडियाफ आता है और उसमें ये नोटिफिकेशन में मेंचन होता है कि जो प्राइवेट कॉलेज़ेस हैं MBBS की वहाँ पर 50% सीट्स में गॉर्मेंट कॉलेज़ेस की फीस लगेगी 2022 से एंप्लेमेंट भी होने वाला है इसके बारे में कैसारी न्यूज मीडिया में प्लस जो सोशल मीडिया है वहाँ पर सर्कुलेट भी हो रही है बहुत सारे स्टुडेंट्स और पैरेंट्स का मानना है कि 2022 में जो प्राइवेट कॉलेज़ेस हैं वहाँ पर 50% की सीट्स में गॉर्मेंट के बराबर फीस लगेगी सिर्फ 30,000, 40,000, 50,000 में एडिमिशन हो जाएगा और वहाँ पर मार्क्स भी कम लगेगे जैसे कि पहले लगता था गैस क्या वाकई में ऐसा होने वाला है क्या 2022 में ये रूल लागू होगा अगर ये रूल या इससे मिलता जुलता रूल किसी स्टेट में है तो कौन से वह स्टेट्स हैं प्लस जिन स्टेट्स में कॉस्ट बहुत ज़ादा है प्लस क्योंकि डीम्ड इनिवर्सिटी को भी इ examination की या फिर ऐसे parents जिनका ये मानना है कि अगर government college में नहीं हुआ और marks कम होते हैं तो private में कम fees में admission हो जाएगा क्या ये सही है और कहां तक आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो फिर सोचने के लिए आपको minimum जो standard है minimum जो marks है वो कितनी ज़रुत पड़ेगी mbbs में different state में admission के लिए इ guys आपके हर question का answer इस छोड़े से वीडियो में देने की कोशिश करेंगे medical union की ओर से मैं हमित expert की राय क्या कहती है उसके बारे में discussion करेंगे आप medical union के साथ बने रहे हैं चैनल पहले बार visit कर रहे हैं अभी तक आपने इसको subscribe नहीं किया तो इसको subscribe जूरू कीजिए तक कि future के ज counseling को लेकर वो आपको non-stop लगातार मिलते रहेंगे guys NMC की ओर से जो draft था medical में colleges में fees को decide करने का उस draft के ऊपर लोगों से views मांगे गये थे right और उसके बाद decision लिया गया पैनल की ओर से 3rd February 2022 को और यह decision आते ही social media पे और जो media news है वहाँ पर यह circulate होने लगा कि जो fees है अब वो 2022 से private colleges में government के बराबर fees लगेगे और इसको बहुत अच्छे तरीके से circulate भी किया गया बहुत सारे students और parents काफी खुश होगे कि अब तो चलो private colleges में जो है वो fees बहुत कम हो जाएगी हमारे students अगर वो चाहते हैं उनके marks कम आते हैं देन उस case में वो कर सकते हैं गाईज सचा ही क्या है अगर हम इसके implementation की बात करें देन गाईज NMC के हिसाब से यह जो rule है 50% की seats में government के बराबर colleges की fees गाईज यह private colleges plus deemed universities में लगनी है deemed universities one of the expensive medical colleges होते है different universities की फीस बहुत ज़ादा है देड़ करोड तक 5 साल की cost होती है MBBS की private colleges की अगर हम बात करें देन गाईज on an average 15 लाग on an average 15 लाग per year का expense आता है private college से अगर हम MBBS की बात करें on an average में सारी states की मिला कर बात करना हो कुछ states हैं जहां पर फीसका में केरला 7-8 लाग, पंजाब 10 लाग, right, so कुछ states हैं लेकिन अगर हम on an average बात करें तो करीब 15 लाग के आसपाथ total expense, hostel fees और बाकि सब कुछ मिला कर tuition fees मिला कर आता है, right, और deemed में ये fees बहुत जाता है, अब NMC का जो guideline है, उसके हिसाब से NMC ने कहा है कि जो universities हैं, plus जो institutions हैं, यहां पर जो fees है, that should be at par with the fee in the government medical colleges of that particular state and union territory, यानि वो private medical college, ये फिर दे government colleges की fees है, उसके बराबर 50% seat की fees होनी चाहिए, right, guys अगर 2022 में ये implement होता है, no doubt students को बहुत जादा benefit होने वाला है, लेकिन DGHS की और से, MCC की और से, different counseling authorities की और से, और जो medical commissions हैं, different states की, वहां की और से, जो medical director general of medical education, यानि DGME है, different states की, वहां से इस बारे में कोई भी notification या फिर कोई भी news अभी तक नहीं आया है, केरला में जो state counseling का process है, उसके लिए जो registration है, वो start कर दिया गया है, NEET के पहले form open होता है, IPU का form open है, और जो करनाटिका state है, वहां का भी form open है, वहां की students apply कर रहे हैं, right, और अगर हम इन तीनो states की बा इसको लेकर, जो medical college की fees है, उसको लेकर कोई भी declaration या फिर कुछ भी अभी नहीं बताया गया है, 2022 में ये implement होगा, ये तब तक sure नहीं का आ जा सकता, जब तक कि किसी state counseling authority की ओर से, या फिर DGHS की ओर से, fee fixation की report नहीं आ जाती, deemed colleges के लिए और private medical colleges के लिए, सो ऐसे students जो ये सोच रहे हैं कि fees कम हो जाएगी, गाईज और अगर उस हिसाब से आप अपनी preparation में थोड़ा सा deal दे रहे हैं, कि हमारे मार्स अगर 10 number कम आ गए तो चलेगा, या 20-50 number कम आ गए तो चलेगा, हमारा admission ऐसे हो जाएगा, गाईज इस गलत फैमी में मत रहिए, parents अ मैं खास कर request करना चाहूँगा, कि अगर आप students को private medical college में भेजना चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि students की जो fees है, वो private की जो college की fees है, वो government के fees के बराबर हो, ऐसे colleges में, बच्चे का admission हो, then मैं आपसे to be very true, to be very clear, जब तक किसी भी state authority का कोई भी notification इस regarding नहीं आ जाता, तब तक य ये rule लागू होगा, राइट, हाँ, जैसे ही लागू होगा, तो no doubt कि इसका benefit सबको मिलेगा, अगर 2022 से हो जाता है, well and good अच्छी बात है, लेकिन cut off क्या down जाएगा, क्या 50 number कम आएंगे, government में जिस number पर admission होता है, उससे 50 number कम आएंगे, तो क्या बच्चे का admission private college में हो जाएग का, उससे private medical colleges में 50% government की fees पर, जो admission होगा, उसमें maximum से maximum 10 number का difference आएगा, इससे नीची का difference नहीं आएगा, क्योंकि जो medical colleges हैं, उन states की, वहाँ पर जब हम 50% streets की बात करेंगे, तो वो private colleges होगे और private seat होगी, वहाँ पर government के बराबर fees लगेगी, वो ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि degree जो है, वो government के मिलेगी, ऐसा बिलकुल नहीं है, रेट, वहाँ पर जो cut off है, वो मुश्किल से मुश्किल 10 number down होके आएगा, बहुत ज़्यादा खीच की, वो भी ऐसे states में जहाँ पर की medical colleges ज़्यादा हैं, लेकिन ऐसा state जहाँ पर medical college का में, वहाँ पर ये जो difference है, government medical college के last cut off plus private medical college के government के fees में, जो 50% seat है, वहाँ पर जो cut off होगा, उसमें मुश्किल से मुश्किल 5-10 number का difference होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा, तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरे 600 number नहीं आएंगे और 550 आएंगे और उसके बाद मेरा 50% की जो fees है, वहाँ पर जो की government के fees में में मे होगे, तो वहाँ पर admission नहीं होगा, so students अगर आप preparation कर रहे हैं, आप focus कीजिए कि आप government का जो cut off है, उससे कहीं ज़्यादा मार्स लाने का, ताकि आपका अगर कुछ-कुशन गलत भी होते हैं, तो कम से कम इस border पर आ जाएं कि हाँ, हमें government में admission मिल जायागा, गलत फ्यमी में बिल्कुल मत रहिए, notification जब तक किसी भी state authority का नहीं आ जाता, MCC की ओर से या फिर DGHS की ओर से deemed colleges के लिए नहीं आ जाता, या फिर किसे deemed college का notification फीस के लिए 2022 का नहीं आ जाता, गैस इस बारे में sure मत रहिए कि 50% seat में जो admissions है, वो government के बराबर फीस लगेगी, वैसे mid-car wing की जो team है, उनका यहीं मानना है कि इसकी possibilities बहुत काम है, कुछ examples हम आप लोगों के साथ share करना चाहेंगे, करनाटका, private college में जो government कोटा होता है, फीस बहुत कम है, सिर्फ 1 लाग रुपे, तमिलनाडू, private medical college में category A की seat, फीस है, सिर्फ 60,000 रुपे, यानि कुछ states हैं जहां पर कि कम फ states हैं, उन्होंने पहले इसको लागो किया हुआ था, रूल तो अभी आया है, लेकिन MCI की guideline, fee fixation को लेकि पहले से ही कई बार बताई जा चुकी है, right, 50% की जो seats है, deemed के लिए, first time ये इसको notice में लाया गया है, right, और NMCM ने इसको कहा है, लेकिन strictly 2022 से हर college में, हर medical college में ये चीज possible होगा, हर state में possible होगा, guys, medical team को ऐसा नहीं लगता, फिलहाल, अगर ये लागो होता है, तो बहुत अच्छी बात है, सबका benefit होगा, लेकिन cutoff बहुत नीचे नहीं आएगा, 10 number का maximum अंतर, किसी भी category के लिए, government से, private college में, जो government की seat है, जहाँ पर की fees, government के college के बराबर की लेगे 2022 के medical colleges में आएगा, इसको medical wing की ओवर से upload किया जाएगा, ताकि आपको एक proper information मिलते रहे, आप medical wing के साथ बने रहे है, चैनल पहले बर विजिट कर रहे है, तो फिर आप इसको subscribe जरू कीजिए, पूछना चाहते हैं, कोई query है, आप हमें comment box में comment में पूछ सकते हैं, या फिर screen जो number शोर है, इस number पर आप हमें whatsapp भी कर सकते हैं, डाउनलोड कीजिए, मेट कविंग के app अबेल बेल है, गूगल प्ले स्टोर पर, अगर ने 2022 की counselling के लिए expert की guidance चाहते हैं, या फिर all over India के states के जितने भी medical college हैं, उनकी cut off 2020 और 2021 की PDF के तौर पर डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आज ही download कीजिए, मेट कविंग के app अबेल बेल है, गूगल प्ले स्टोर पर, thank you for watching मेट कविंग, thanks a lot.